दोस्तों, इस समय बहुत ही बढ़िया गुलाब का फूलों का टाइम चल रहा है और आज मैं आपको गुलाब के पौधे को रिपोर्ट करके दिखाऊँगी। ये पौधे मैंने एक हफ़्ते पहले रिपोर्ट किए हैं और बहुत ही बढ़िया इन पर फूल आने स्टार्ट हो गए हैं और बढ़िया ग्रोथ भी हो रही है। तो किस तरह हमें रिपोर्ट करना है ताकि हमारा पौधा मुरझाए भी ना और बहुत ही जल्दी ग्रोथ पर आ जाए। सबसे पहले सिंपल मिट्टी बनाएँगे, कुछ भी ज़्यादा इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है मिट्टी में पानी रुके ना, तो हमें ड्रेनेज अच्छा रखना है मिट्टी का। जितनी आपकी मिट्टी हो लगभग उतनी या फिर उससे थोड़ी बहुत कम आप उसमें खाद मिला लीजिए। खाद अच्छी क्वालिटी की होगी तो बढ़िया रिजल्ट मिलेगा ही। तो ये है vermicompost जो हम खुद बना रहे हैं अपने फार्म पर और इस समय पर इस पर चल रहा है डिस्काउंट। सर्दियों में ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है, विंटर फ्लावरिंग्स जितने भी प्लांट्स हैं उन सभी में हम खाद डालते हैं, तो आप इसको ले सकते हैं। चालीस रुपये आपको ऑफ मिलेगा इस समय पर, तो आप चाहें तो वेबसाइट से ले सकते हैं। इसमें हमें रेत मिक्स करना है, जितनी मिट्टी हो उससे थोड़ा कम आप उसमें रेत मिला लीजिए। रेत आप मोटा वाला पतला वाला कोई सा भी ले सकते हैं, दोनों ही बढ़िया काम करेंगे। इससे ड्रेनेज बहुत अच्छा रहता है, मिट्टी में पानी बिल्कुल रुकेगा नहीं। गुलाब के लिए हो या फिर कोई भी प्लांट हो, मिट्टी हमें ऐसी बनानी है कि पानी उसमें रुके ना, तो बढ़िया प्लांट्स चलते हैं। और उसके लिए हमें खाना अच्छा देना है, खाद अच्छी होनी चाहिए बस। तो बस अब हमें बारह इंच का गमला लेना है, उसमें हमने आधी मिट्टी देखिए भर ली है। और देखिए खाद आप रंग देखिए बिल्कुल काला है, बिल्कुल बहुत ही प्योर क्वालिटी का खाद है। आप ज़रूर इसको इस्तेमाल करके देखिए, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। और सर्दियों में ढेर सारा यूज़ करिए गुलाब पर या फिर जो भी सर्दियों के पौधे हम लगाते हैं उनमें खूब सारी खाद डालिए तो बहुत ही बढ़िया उन पर फूल आते रहेंगे, कुछ ज़्यादा उसमें करने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी। और अभी हम अपने प्लांट को देखिए निकाल लेंगे। मैंने जो चिकनी मिट्टी थी वो हटा दी है, लाल मिट्टी में लगा हुआ था इसलिए थोड़ा मिट्टी मुझे हटानी पड़ी। सभी गुलाबों की इसी तरह से मैंने थोड़ा आराम से हटा दी थी मिट्टी। और इसको थोड़ा सा दबा दबा के हमें लगाना है क्योंकि हमने जड़ों की मिट्टी बिल्कुल हटा दी है, तो थोड़ा सा हमें दबा के लगाना होगा ताकि जड़ें अच्छे से मिट्टी को पकड़ लें। और बीच बीच में मैं थोड़ा सा खाद भी डाल रही हूँ और ताकि हमारा अच्छे से बढ़िया प्लांट चले। मैंने खूब अपने जो पहले प्लांट्स हैं उनमें अच्छे से खाद यूज़ किया है और बहुत ही बढ़िया तरह से वो जल्दी से चलना स्टार्ट हो गए हैं दोस्तों। तो देखिए जितनी भी इसके बाद हम जितनी ख़राब पत्तियाँ वो सब हटा देंगे, जो भी ये फूल लगे हुए हैं ये भी हटा दूँगी क्योंकि अभी ये नई ग्रोथ पर दोबारा से आएगा, तो ये सब हटा देने हैं, ख़राब पत्ती हटा देनी है। और सारी पत्ती भी अगर प्लांट की झड़ जाती है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे से पानी दे देना है। एक बार बहुत अच्छे से पानी देना है ताकि मिट्टी अच्छे से सेट हो जाए, जड़ों जड़ों तक अच्छे से पहुंच जाए। इसके बाद इसमें जब तक पानी आप बिल्कुल मत दीजिए जब तक मिट्टी सूखे ना। देखिए प्लांट मैंने पंद्रह दिन पहले रिपोर्ट किया था, नई ग्रोथ उसमें स्टार्ट हो गई है, पूरी पत्तियाँ झड़ गई हैं, दूसरे वाले की पत्तियाँ नहीं झड़ी हैं। और देखिए इस वाले की तो बिल्कुल भी नहीं झड़ी, बहुत ही बढ़िया तरह से इस पर तो फूल भी आ गया है, एक आज ही आया ये फूल। तो बहुत ही बढ़िया प्लांट आपके चलेंगे और अगर पत्तियाँ झड़ जाती हैं तो बिल्कुल भी आप टेंशन ना लें, बस इसको धूप में रखे रखें और पानी तभी दें जब वो मिट्टी सूख जाए, ज़्यादा पानी ना दें। तीसरे चौथे दिन पानी दीजिए तो बहुत ही बढ़िया प्लांट चलता रहेगा गुलाब का। ज़्यादा पानी देने से भी फंगस की प्रॉब्लम हो जाती है। नई ग्रोथ बहुत ही जल्दी इस समय पर आ जाती है। तो इस तरह से आप गुलाब के पौधे को लगा सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. Bye.